हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, अगर आप अपने विंडोज़ pc या laptop में black myth wukong गेम को download करना चाहते हैं, जो कि अभी लेटेस्ट रिलीज हुआ है गाइस और बहुत ही ज़्यादा अच्छा गेम है, तो इसको download करने का सबसे सरल तरीका आपको बताऊंगा और साथ ही साथ अल्टरनेट तरीका भी बताऊंगा अगर उस तरीके से आप download नहीं कर पाओगे। और इसी के साथ आपके pc में गेम किस तरीके से चलेगा, मतलब pc रिक्वायरमेंट्स भी बताऊंगा इस गेम से रिलेटेड, और सबसे कम प्राइस में आप कैसे खरीद सकते हैं ये भी आपको पता चलेगा। मतलब डाउनलोडिंग से रिलेटेड हर एक डाउट आपका क्लियर होने वाला है। अगर ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा दोस्तों, लाइक जरूर से कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, ये जो वेबसाइट है इसका ऑफिशियल वेबसाइट मैं ओपन किया हुआ हूँ। यहाँ पर बाय now का ऑप्शन आ रहा है, तो यहाँ पर सबसे ऊपर में प्लेटफॉर्म सेलेक्ट करने के लिए बोला जा रहा है, तो मैं pc के लिए गेम को चाहता हूँ इसीलिए pc सेलेक्ट किया हूँ। और यहाँ पर एडिशन जो दिखाई दे रहा है दोस्तों, इसी का प्राइस अलग अलग है, ठीक है। ये स्टैंडर्ड एडिशन जो है ना, इसमें फुल गेम आपको मिलेगा, मतलब मनी वगैरह नहीं रहेगा, कुछ कुछ एडिशनल चीज रहता है वो सब नहीं रहेगा, ठीक है, लेकिन पूरा पूरा गेम मिलेगा। ये सभी चीज आपको गेम खेल करके पा सकते हैं। तो मैं बोलूंगा आपको डिजिटल स्टैंडर्ड एडिशन ही download कीजिएगा, गेम खेल के आप बाकी चीजों को पा सकते हैं। अब इसको आप सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद download करने का नीचे ऑप्शन आएगा, एक है स्टीम का तरीका, एक है एपिक गेम के जरिए हम लोग download कर सकते हैं। We game का आपको यूज नहीं करना है क्योंकि इंडिया में इसमें डाउनलोडिंग में प्रॉब्लम आ सकता है। तो सिंपली है, मैं स्टीम का ज़्यादा यूज किया हूँ इसलिए स्टीम का आपको बताता हूँ, एपिक गेम को भी आगे चल के बताऊंगा, लेकिन स्टीम का तरीका आपको सबसे पहले बताता हूँ। आपको अपने ब्राउजर में ना सबसे पहले स्टीम लिख करके सर्च करना है और कोई भी वेबसाइट में आपको चले जाना है। वेलकम टू स्टीम लिखा है उसी में क्लिक किया हूँ। अब यहाँ पर देखो यार, ऊपर में Install स्टीम का ऑप्शन आ रहा है, उसमें आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर फिर से एक ऑप्शन मिला, इसमें आपको क्लिक करना रहेगा। अब यहाँ पर स्टीम का ई फाइल हमारा download हो गया है, सिंपली इसको क्लिक करके ओपन कर लेना है, यस करना है आपको, उसके बाद नेक्स्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको डेस्टिनेशन मतलब फोल्डर सेलेक्ट करना है। तो स्टीम को उसी फोल्डर में आप Install कीजिएगा जहाँ पर स्पेस ज़्यादा रहे, जिसमें हम लोग गेम Install कर सकें, क्योंकि गेम Install करते समय हम लोग को स्टोरेज वही शो करता है जिसमें स्टीम Install रहता है। तो सिंपली Install के ऑप्शन क्लिक करके आपको इसको Install कर लेना है। मेरे में ऑलरेडी Install है दोस्तों, इसलिए इंस्टॉलेशन का प्रोसेस आपको नहीं दिखा रहा हूँ मैं, बाकी प्रोसेस आपका सेम टू सेम रहेगा। Install करने के बाद एक आईडी आपको क्रिएट करना पड़ेगा। अब आईडी क्रिएट करना एकदम सिंपल है, सभी स्टोर में आईडी क्रिएट करना ही पड़ता है, चाहे स्टीम हो या फिर एपिक गेम हो, और एकदम सिंपल प्रोसेस है, उसको आप कर लीजिएगा। एक बार आप स्टीम को ओपन करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस आएगा। अगर नहीं आ रहा है तो यहाँ स्टोर में आपको क्लिक करना है, सिंपली सर्च में गेम का नाम लिख करके सर्च करना है। तो यहाँ पर फर्स्ट में ही आ रहा है, इसको सिंपली हम लोग क्लिक करना है। क्लिक करेंगे दोस्तों ये वाला पेज हमारा ओपन हो जाएगा। अब इसी में है pc रिक्वायरमेंट्स, उसको आपको सबसे पहले देख लेना है क्योंकि काफी बड़ा गेम है यार। अगर आप इसको download करना चाहते हैं तो एक बार सिस्टम रिक्वायरमेंट्स चेक कर लीजिएगा, अगर आपके में नहीं चला तो प्रॉब्लम हो जाएगा बाद में। तो यहाँ पर देखो 64 बिट प्रोसेसर जरूरी है इसके लिए, और उसके बाद विंडोज 10 या फिर उससे ऊपर होना चाहिए। और प्रोसेसर जो दिया गया है आई फाइव का एट जनरेशन से ऊपर होना चाहिए या फिर राइजन फाइव का सेकंड जनरेशन या फिर उससे ऊपर होना चाहिए। मेमोरी सोलह जीबी रैम बताया गया है, सोलह जीबी से कम नहीं रहना चाहिए। मेरे हिसाब से आठ में भी चल जाना चाहिए, लेकिन लैग करेगा आपके में तो सोलह जीबी कम से कम होना चाहिए। और ग्राफिक्स कार्ड देखो जी टी एक्स सीरीज का दिया गया है टेन सिक्सटी, अगर इससे ऊपर रहेगा G T X sixteen फिफ्टी है या फिर आर टी एक्स सीरीज़ का है तो वो सब चल जाएगा, लेकिन जी टी सीरीज़ का कोई भी ग्राफिक्स कार्ड नहीं चलेगा। और इंटीग्रेटेड जो ग्राफिक्स कार्ड आता है उसमें तो ये गेम बिल्कुल भी नहीं चलने वाला है। उसके बाद स्टोरेज को यहाँ पर देख लीजिए वन थर्टी जी बी दिखाया गया है, तो स्टोरेज को कम से कम वन थर्टी से वन फोर्टी जी बी तक आपके में अवेलेबल होना चाहिए, तभी जाकर के गेम download होगा आपके में। तो बस जितना रिक्वायरमेंट्स बताया ना उन्हीं को आपको ध्यान देने की जरूरत है, यही मेन है। इतना सब है ना तो आपके में ये गेम बहुत ही अच्छे से चल जाएगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब देखते हैं इसको हम लोग download कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले मैं स्टीम का तरीका बताता हूँ, इसमें कम प्राइस में हम कैसे पा सकते हैं। उसके बाद मैं एपिक गेम से भी आपको बताऊंगा। सिंपली सर्च करके यहाँ पर आपको आना रहेगा। यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर भी देखिए एडिशन अलग अलग बटा हुआ है। मैं जैसे फुल गेम बताया था ये थर्टी सिक्स हंड्रेड का मिल रहा है, यही सबसे कम प्राइस है। और उसके बाद डिलक्स एडिशन जो आता है फोर्टी सिक्स हंड्रेड का है, मतलब वन थाउजेंड रुपीज़ इसका प्राइस ज़्यादा है। तो यही मैं बता रहा था, ये वाला प्राइस सबसे कम रहेगा ये वाला गेम का, तो इसी कारण से इसी को आप परचेस करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। सिंपली ए टू कार्ट पे आपको क्लिक करना रहेगा। अब यहाँ पर सिर्फ व्यू माई कार्ट का ऑप्शन आएगा, उसमें आपको क्लिक करना है। और यहाँ पर कंटिन्यू टू पेमेंट का ऑप्शन आएगा, उसमें आपको क्लिक करना रहेगा। और आगे चल के एपिक गेम में इसका क्या प्राइस है वो भी आपको दिखा दूंगा। और साथ ही साथ इस वीडियो के लास्ट में इसको कम से कम प्राइस में हम कैसे download कर सकते हैं उसका टिप्स भी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा दोस्तों। अब यहाँ पर से अपना पेमेंट मेथड सेलेक्ट करना है। अब इसमें बस एक ही दो चीज़ मैं बता देता हूँ आपको। यहाँ पर जो पोस्टल कोड डालते हैं ना उसको वही डालना है जो आपका आईपी एड्रेस शो कर रहा होगा। सिंपली आपको कोई भी ब्राउजर ओपन करना है और what is my IP address location करके सर्च करना है और जो भी लोकेशन दिखाते रहेगा, अगर आपका ही स्टेट दिखा रहा है तो अच्छी बात है, आपके स्टेट का कोई भी डिस्ट्रिक्ट का आप पिन कोड डाल सकते हैं। लेकिन अगर आपका स्टेट के अलावा कोई और दूसरा दिखा रहा है, कभी-कभी ऐसा होता है, तो मेरे में एक बार शो कर रहा था और यहाँ पर मैं अपने स्टेट का पिन कोड डाल रहा था तो गलत बता रहा था, मतलब परचेस फेल हो जा रहा था। तो पिन कोड वही डालना है जो आपके आईपी एड्रेस का लोकेशन दिखाते रहेगा और बाकी चीज को आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। और कंटिन्यू पे आप क्लिक करोगे दोस्तों, उसके बाद नेक्स्ट पेज में फिर से सेम टू सेम इन्फॉर्मेशन पूछेगा, तो वहां भी ये पिन कोड को जैसा मैं बताया वैसे ही आपको सर्च करके डालना पड़ेगा। अब इतना करने के बाद आपको पेमेंट कंप्लीट करना है। पेमेंट कंप्लीट करोगे उसके बाद ये गेम जो है अगर आपके में आएगा तो लाइब्रेरी में शो करेगा ये गेम, लेकिन तुरंत नहीं आता है। जैसे ही आपका पेमेंट कंप्लीट होगा उसके बाद आधा से एक घंटा का टाइम लग जाता है आपके में गेम शो होने में। लाइब्रेरी में जैसे ही वो गेम शो करेगा इस तरीके से download का ऑप्शन आपके में आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पर मैं पबजी को लाइब्रेरी में ऐड किया हूँ तो यहाँ इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है, ऐसे ही आपके लाइब्रेरी में शो करेगा और इंस्टॉल का ऑप्शन आ जाएगा, उसको आप क्लिक करना है और गेम आपके में download हो जाएगा। अब देखो ये हो गया स्टीम में download करने का तरीका, इसमें थर्टी सिक्स हंड्रेड दिखाई दे रहा था। अब एक बार एपिक गेम को भी ओपन करके आपको दिखाता हूँ। तो एपिक गेम को भी आपको इंस्टॉलर को download करना पड़ेगा अपने क्रोम ब्राउजर या फिर जो भी ब्राउजर आप यूज करते हैं, इसमें एपिक गेम लिख करके सर्च करना है और उसके बाद यहाँ पर इंस्टॉल ऑन विंडोज का ऑप्शन है, इसको download करके इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करेंगे तो सिंपल सी बात है, इसमें भी आईडी आपको क्रिएट करना ही पड़ेगा। अब आईडी क्रिएट करके ओपन करने पे इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने शो करेगा, तो यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है गेम को। अब यहाँ पर देखो ये नया गेम है गाइस और इसका रेटिंग भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ भी प्राइस सेम टू सेम है थर्टी सिक्स लेकिन मैं अभी बताने वाला हूँ आपको इसको कम से कम प्राइस में हम कैसे पा सकते हैं। अगर यहाँ पर से आप download करना चाहते हैं इसी प्राइस में तो बाय now पे ऑप्शन पे आपको क्लिक करना रहेगा और इसमें से पेमेंट करने का ऑप्शन बहुत कम मिलेगा आपको। एक तो आपके पास क्रेडिट कार्ड होना चाहिए या फिर आपके पास पेपाल का अकाउंट होना चाहिए। अगर उसमें बैलेंस है तो उसके जरिए आप पेमेंट कर सकते हैं। अब अगर ये दोनों अकाउंट है तो सिंपली इनको सेलेक्ट करना है और इसमें आपको पेमेंट करना है और इसमें भी गेम जब आपके पास आएगा तो ये लाइब्रेरी वाले सेक्शन में ही शो करेगा और यहाँ पर से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। देखिए इसमें इंस्टॉल का ऑप्शन आ रहा है ना, ऐसे ही इंस्टॉल का ऑप्शन आपके में भी आएगा। सिंपली उसको क्लिक करना है और इंस्टॉल हो जाएगा। अब मैं बताता हूँ यार इसको कम से कम प्राइस में हम कैसे पा सकते हैं। तो देखो इसका प्राइस अभी बहुत ही ज़्यादा है गाइस, थर्टी सिक्स हंड्रेड कुछ कम अमाउंट नहीं होता है। तो इसको अगर आप कम प्राइस में लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको कुछ दिन वेट करना पड़ेगा, क्योंकि अभी के अभी गेम लॉन्च हुआ है, एक हफ्ता भी नहीं हुआ है इसको आए हुए। तो कम से कम एक दो महीने का वेट करना है और दो महीने बाद दीपावली आने वाला है तो दीपावली में ऑफर सभी गेम में आता ही आता है। तो ये वाला गेम में भी आएगा, दो महीने में इसका प्राइस ऑलरेडी ड्रॉप हो चुका रहेगा, टेन परसेंट के आसपास डिस्काउंट आपको तो मिलते ही रहेगा। और अगर दीपावली ऑफर आता है तो कम से कम थर्टी टू फोर्टी परसेंट तक डिस्काउंट इसमें आपको देखने के लिए मिल जाएगा। लेकिन अगर आप तुरंत के तुरंत खेलना चाहते हैं तो उस कंडीशन में आपको पूरा अमाउंट पे करना ही पड़ेगा। सो I hope दोस्तों इस गेम को download करने में ये वीडियो आपका हेल्प किया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा दोस्तों लाइक जरूर से कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में से ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए गाइज अब मिलते हैं हमारे किसी और वीडियो के साथ। अभी के लिए सभी को बाय बाय।